साब कहा थे आप हैं इत की तैयारी और यहां मैच वड़ने वाला था हम जीत गया सुपर अवर हुआ है आपने जैसे बोला था बिल्कुल हमने वैसे ही किया अगर आप कॉल करते तो जीते हैं अचा यह सेमी फाइनल है कितने अवर गया दो दो और किन से में अचे वही पुराना वाई गदार इलेवन बोल सकता हूं गदार इलेवन भाई फर्स सेमी फाइनल डीलस ए वर्सीज डीलस बी वंस अगें एक दूसरे के आमने सामने और यह बहुत इंट्रेसिंग मैच होने वाला है एक दफार फिर अमजा भाई बाल करेंगे फर्स बाल नसीर भाई सामना करेंगे फर्स बाल पहले ही बाल फुल टॉस रन आउट बाल बाल फिर लेकिन यह लाइट रिफ्लेक्ट कर रहे हैं तो इसलिए नजर नहीं आ रहे हैं अमजा भाई कर आएंगे शाफ बाई को मुबाईल में चार्ज कम और हमारे चार्ज जो है हमारे चार्ज भी बस डाउन होने वाले इसके बाद सहरी का टाइम है और यह शांद अच्छी बैटिंग बहुत इशांदार चक्का मारे शाफ यह भी हमारे अपना रहे हैं अच्छे वले और को भी यह जख्मी कर रहे हैं वाजे साब तीन बॉल आट रन ऐसी बॉल आट रन हमजा भाई फिस फ़िर फिर उंपाड़ को ब्राउस किया और शांदार चक्का क्या बहात है क्या सेमी फाइनल देखने को मिलना हो ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ऑ- दो चक्के लग गए अमजा भाई को एक नसीर भाई के आतो और एक शाव भाई के आतो शांदार मैच हो रहा है क्राउड भी है यहां पर मौझूद और यह वाइड बॉल चार बॉल पर कितने रहन हो गए शेरी भाई यार कितने हो गए चार बॉल पर दो सिंगल है पंदरा रन चार बॉल पंदरा रन अल्मोस अमजा भाई एक दफ़ा फिर सामना करेंगे नसीर और यह चार हो सकता है नई दो रने कंफर्म दो था लेकिन दो लेने से गुरेस किया शाव भाई ने एक रन पर इतिफाक किया है चलो अच्छी वेडिंग ओल अवर दो अवर का यह सेमी फाइनल एक दफ़ा फिर आमने सामने डियलेस ए और बी लेकिन कुछ पता चला है कि गद्दार 11 भी खरार दिया गया इनको कुछ अमारे प्लेयर्स की तरफ से लेकिन मैं नहीं कह रहा हमारे कुछ प्लेयर्स बोलना है और यह आया अल्मोस अवर पे 17 एक आवर में अमजा बाई ने दे दिया अच्छी बैडिंग नसीर और शाफ की दूसरा और करेंगे शाब बई करेंगे सामना और यह इंपायर का इशारा वाइड़ बॉल बहुत बड़ी वाइड है एक दफ़ा फे मुनाव बई सामना करेंगे शाब भाई रन आउट हो सक चेक कर सकते हैं बरपूर इनरजेटिक क्राउड और यह डॉट बाल पता नहीं कौन सा शॉट खिलना चाहरे थे शाब भाई सामना करेंगे मुनाव बाई गा और अच्छा शॉट सिंगल अच्छा रन पर दो रन दिया अब तक इस बॉलर ने मुनाव बाई ने अच्छी ब बाल दो रन अच्छी बॉलिंग मुनाव बाई की और यह बोल अच्छा कमबेक किया भाई ब्लस सीम भी ने और एक और बोल शांदार बॉलिंग मुनाव की तरफ से और यह सिर्फ और सिर्फ दो रन का ओवर किया है और 20 रन का टार्गेट क्या बात है लड़के तेरी आज वीजुल सलू भाई को बॉल तमा दिया गया है प्रेशर बड़े मैच के जो है बॉलर है एक बॉल डॉट करा चुके हैं सलू भाई सेकेंड बॉल माजिद भाई सामना करेंगे और यह सिर्फ और सिर्फ एक हो सकता है दो भी हो सकता है बहुत ही आराम से जा रहे हैं रन होस्टल फवाँ के साथ नंच है ओपरेश्चा लेए आजी लुख को बने लिख सारव हो जुके हैं और यह को भड़ हो सकता है और यह र cash ऊसकता है और यह रन आउट सकता है पायर का इशारा घृजुट अच्छा अच्छा उदे दिया बाई गुड हो गया अब वे चार बॉल दो रन नहीं चार बॉल तीन रन डबल भी आउट हुएं अच्छी बॉलिंग सल्लू भाई गी बड़े मैच के बॉल हैं सल्लू भाई लेजंड जफा कप्तान ने अपने आपको प्रमोड किया उपर आ है यहां आज पर लगके इसकी चड़ में बॉल गई है तो यह दो रन बोलने हैं हम बोलने के एक रन हैं तो इसी में जड़ा पंचाइट हो दी कफ्तान साब खुद खेलने इसलिए कुछ ज्यादा ही पंचाइट करेंगे और याच्छा बॉल मिस करा दिया पपू फिल्ड बैक मैं तो व्र और यहां आवर में चाहिए पंद्रा नसीर भाई करेंगे और फाफ रमें चाहिए पंद्रा नसीर और मारी मांजिव रग्यूर पर लिएक हो मना कclock है कैच हो गए है कैच अच्राइट हो गया हें क्या बात है लोपे जाएए पंदरा रन नसीर भाई बॉलिंग करेंगे बॉल क्या बाते बाई क्या बाते चार बॉल पे पंदरा दर्कार डिलस ए वर्सिस डिलस बी और जराय के मताबिक पता चला है गद्दार 11 अब मुझे नहीं पता पता नहीं क्यों बोलते हैं तो मेच जो है चार बॉलों पे पंदरा रन दर्कार नसीर भाई बॉलिंग करेंगे दैन्याल भाई को दैन्याल भाई सामना करेंगे नसीर भाईएगा एक और डॉट एक और टॉट तीन बॉलों पे चाहिए 15 रन पॉल सिफर अच्छा वर सेमी फाइनल मैच डी लसे वर्सीज डी लसब एक और आउट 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 बॉल फिखने में इनको एवाट देंगे फाइनल ये जीद गें बॉल फिखन करो यार वाज बाई पाई टाइम निए खतम कर दो आबे यार नई नी वाइड नी एक बाइज थे लेंगे भाई आखरी तक खेलेंगे वाइड बाल ते लिए भाई एक बाल यार एक शलू बाई आप टॉस कर लो सलू भाई यहां एक पे चौदा एक बॉल चौदार अंदरकार चलो और कैच नहीं सिर्फ और सिर्फ एक रग अच्छा और यह समी फाइनल विन कर गया गुड़ आवर यार नसीर भाई गुड़ आवर गुड़ आवर कब